हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे साइंस का पहला चैप्टर, हमारे आसपास के पदार्थ का प्रश्न उत्तर। तो चलिए देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित तापमानों को सेल्सियस इकाई में परिवर्तित कीजिए। तो इसको करने के लिए आपको एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, K is equal to C plus दो सौ तिहत्तर। ठीक है, तो इसमें के की वैल्यूज दी हुई हैं, तो हम के की जगह पुट करेंगे। तो पहला है दो सौ तिरानवे, तो आपको दिख रहा है इक्वेशन में के के जगह दो सौ तिरानवे हमने पुट किया है और फिर दो सौ तिहत्तर उधर ले जाके घटा दिए हैं तो आया है बीस। ठीक है, इसी तरह दूसरा है चार सौ सत्तर, तो इसमें भी हमने के के जगह चार सौ सत्तर पुट किया है और दो सौ तेरह दूसरे स्टेप में दो सौ तिहत्तर ले जाके घटा दिया है, तो आ गया है एक सौ संतानवे। तो आई होप पहला समझ में आया होगा। अब चलते हैं दूसरा क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न संख्या दो, प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित तापमानों को केल्विन में परिवर्तित करें। ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल क्वेश्चन नंबर वन की तरह ही है और वही फॉर्मूला इसमें भी आपको याद रखना है, K is equal to C plus दो सौ तिहत्तर। बस डिफरेंस इतना है कि इसमें आपसे पूछा जा रहा है केल्विन, उसमें पूछा जा रहा था सेल्सियस। तो सेल्सियस वाले में केल्विन दिया था, केल्विन वाले में सेल्सियस दिया हुआ है। तो इसमें सी की वैल्यू दिया हुआ है, सबसे पहले दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, यानी सी की वैल्यू रखनी है ट्वेंटी फाइव। तो इक्वेशन लिख लेंगे सबसे पहले K is equal to C plus दो सौ तिहत्तर और सी की वैल्यू पच्चीस यहाँ पे पुट कर लेंगे तो आएगा पच्चीस प्लस दो सौ तिहत्तर दो सौ अंठानवे। दूसरा है तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, तो दूसरे वाले इक्वेशन में हम लिखेंगे तीन सौ तिहत्तर प्लस दो सौ तिहत्तर, टोटल आएगा छः सौ छियालीस ना। तो इस तरह आप सॉल्व कर लीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित अवलोकन हेतु कारण लिखिए। तो पहला इसमें नेफ्थलीन को रखा रहने देने पर यह समय के साथ ठोस पदार्थ छोड़े बिना अदृश्य हो जाता है। ठीक है, तो नेफ्थलीन जो है जब इसे घर में रखते हैं तो अचानक से वो गायब हो जाता है, गैस के रूप में बदल जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? इसका रीज़न है ऊर्ध्वपातन। तो आपको याद रखना है इसमें ऊर्ध्वपातन। ये क्या चीज़ होता है, इसमें ठोस डायरेक्ट गैस में बदलता है। ठीक है, इस बात को याद रखिएगा कि ऊर्ध्वपातन में जो ठोस होता है डायरेक्ट गैस में बदलता है। ऐसे इन जनरल क्या होता है कि ठोस द्रव में बदलता है, फिर द्रव गैस में बदलता है, ये सामान्यतः यही होता है। लेकिन ऊर्ध्वपातन के कंडीशन में ठोस डायरेक्ट गैस में बदलता है। ठीक है, तो यही रीज़न है। तो आंसर आप देखकर राइट कर लीजिएगा। अगला देखते हैं बी, हमें इत्र की गंध दूर बैठे हुए भी पहुंच जाती है, इसका रीज़न क्या है बताना है। तो इसका रीज़न है विसरण। और ये विसरण क्या चीज़ है तो उसको भी हम आपको बता दे रहे हैं कि क्या होता है कि जो कण होते हैं वो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाना चाहते हैं। ये क्या है अधिक सांद्रता कम सांद्रता? कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जब हम मान लो हमने शर्ट पे अपने सेंट मारा हुआ है तो यहाँ सेंट के कण बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो वो उधर जाना चाहेंगे जिधर कम हो, ठीक है, तो यहाँ से वो फैलेंगे दूर तक, ठीक है, तो यही रीज़न है। और आपको और भी अच्छे से समझना है तो इसे एक उदाहरण के तौर से आप समझ सकते हो। जैसे मान लो कि इस कमरे में पचास लोग हैं, ठीक है, तो आप किधर जाना चाहोगे? जिधर लोग कम हैं, क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा हो, धक्का मुक्की होने लगेगा तो वो उधर <laughs> जाना चाहेगा लोग जिधर जगह हो, ठीक है, तो इसलिए वो ऐसा होता है। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित पदार्थों को उनके गुणों के बीच बढ़ते हुए आकर्षण के अनुसार व्यवस्थित करें। तो इस क्वेश्चन को करते समय आपको एक चीज़ याद रखना है कि जो ठोस होता है ना उसमें कण पास पास होते हैं और द्रव में थोड़ा उससे दूर दूर होते हैं और गैस में सबसे दूर दूर होते हैं, ठीक है। तो जो ठोस है उसमें कण पास पास है, इसलिए उसमें आकर्षण ज़्यादा होता है, ठीक है, और गैस में सबसे कम होता है, द्रव में उन दोनों के बीच का होता है, ठीक है। तो आपको इसमें बस ढूंढना है कि ठोस कौन सा है। तो आपको बताइए चीनी, जल और ऑक्सीजन में कौन सा ठोस है? तो चीनी ठोस है, ओके। फिर इसके बाद द्रव कौन सा है? जल है। और गैस कौन सा? ऑक्सीजन है। तो सबसे ज़्यादा किस में लगने वाला है? चीनी में लगेगा आकर्षण, क्योंकि ये ठोस है और ठोस के कण पास पास होते हैं, उनके बीच का आकर्षण भी ज़्यादा होता है। फिर इसके बाद जल में लगेगा क्योंकि जल द्रव है। फिर सबसे कम लगेगा ऑक्सीजन में क्योंकि यह एक गैस है। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित तापमानों पर जल की भौतिक अवस्था क्या है? तो यहाँ कुछ टेम्परेचर दिए हुए तो उस पर बताना है भौतिक अवस्था यानी ठोस, द्रव, गैस क्या होगा। तो देखो इसको हम समझाने के लिए, आपको याद करने के लिए एक स्केल बनाए हैं। तो आपने बीच में रख लिया है द्रव। अब बताओ जब द्रव को ठंडा करेंगे यानी उसे टेम्परेचर कम करेंगे तो क्या होगा? ठोस बनेगा। यानी जो है द्रव जब जीरो पे पहुंचेगा तो वो द्रव जो है ठोस में कन्वर्ट होना स्टार्ट कर देगा। यानी ये जीरो पे ही दोनों अवस्थाएं होंगी, ठोस भी होगा द्रव भी होगा, क्योंकि जो द्रव से वो क्या बन रहा है? ठोस बन रहा है ना। और फिर इसके बाद माइनस में चले गए उसके पीछे तो वो क्या हो जाएगा? केवल और केवल ठोस रहेगा, क्योंकि जीरो पे वो चेंज हो गया रहेगा सारा, सारा का सारा ठोस में, ठीक है। और वहीं अगर बात करें इस साइड में, तो इस साइड में देखेंगे तो ये जो है द्रव जो है, जब द्रव को जब गर्म करेंगे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस में तो वहाँ पे चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। किस पे? हंड्रेड पे। हंड्रेड पे चेंज होगा द्रव से गैस में। तो यहाँ पे दोनों अवस्थाएं होंगी, द्रव भी होगा गैस भी होगा। लेकिन जैसे ही हंड्रेड से ज़्यादा होगा तो फिर किसमें हो जाएगा? केवल और केवल गैस हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये स्केल याद रहेगा तो फिर इसके बाद आप कोई सा भी टेम्परेचर का आंसर बता सकते हो। तो सबसे पहला है 25 डिग्री सेल्सियस। तो आपको स्केल में 25 कहाँ दिख रहा है? 100 और जीरो के बीच में होगा, ठीक है। तो इसके बीच में क्या होता है? द्रव होता है। अब स्केल में दिख रहा है ना, जीरो से 25 के बीच में कुछ भी टेम्परेचर हो, 25 हो चाहे 35 हो चाहे 50 हो, कुछ भी हो, तो क्या होगा? द्रव होगा, ठीक है। दूसरा टेम्परेचर है जीरो पे, तो जीरो पे आपको बताएं चेंज होता है, किससे? द्रव से ठोस में चेंज होता है। तो यहाँ पे दोनों अवस्थाएं होंगी। अगला है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे भी क्या होता है? चेंज होता है, ठीक है। और ये चेंज होता है किसमें? द्रव से गैस में, ओके। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न संख्या छः, पुष्टि हेतु कारण दे, तो उसमें सबसे पहला है जल कमरे के तापमान पे द्रव होता है। इसका भी आंसर उसी जो पहले वाला प्रश्न है उसी में छिपा हुआ है, तो उसमें भी आपको स्केल याद रखना है। तो जो देखो कमरे का तापमान होता है ना, जिस कमरे में हम लोग रहते हैं उसका तापमान सौ और इसके बीच होता है, सौ और जीरो के बीच में। वैसे जनरल दस और चालीस के बीच में होता है। और घर का कोई थर्मामीटर में टेम्परेचर में नापोगे तो वो पच्चीस डिग्री सेल्सियस के आसपास आता है। ठंडी का मौसम है तो वो दस तक पहुंच जाता है और गर्मी का मौसम है तो चालीस तक पहुंच जाता है कमरे का टेम्परेचर। तो इन दोनों ही टेम्परेचर पे देखो तो जो जल होता है उस पर क्या होता है, द्रव होता है, ठीक है। सौ से जीरो तक के बीच में तो द्रव ही होना है, तो कुछ भी टेम्परेचर हो। और कमरे का तापमान सौ से ज़्यादा तो हो नहीं पाएगा, नहीं तो कमरे में आग लग जाएगी, ठीक है। और जीरो से कम नहीं होगा, नहीं तो कमरे के अंदर पूरा बर्फ़ बर्फ़ बन जाएगा, ठीक है। इसलिए जो कम कमरे का टेम्परेचर होता है सामान्यतः वो आप जानते हैं जीरो से सौ के बीच में ही आने वाला है, इसलिए इस कंडीशन में द्रव ही होने वाला है, ठीक है। तो आंसर आप देख कर राइट कर लेना। अब अगला प्रश्न देखते हैं। लोहे की अलमारी कमरे के तापमान पर ठोस होता है। जाहिर सी बात है कमरे का तापमान कितना होगा, अभी बताएं कि सौ और जीरो के बीच में होने वाला है, तो उसमें क्या होगा, ठोस ही होगा, क्योंकि लोहे का जो गलनांक होता है ना काफ़ी ज़्यादा होता है, तेरह सौ डिग्री सेल्सियस होता है। लोहा जब गलना स्टार्ट होता है, कब गलना स्टार्ट होता है, जब उसे तेरह सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखते हैं तब जाके वो गलना स्टार्ट होता है, इसलिए वो क्या होता है, ठोस होता है, क्योंकि उसका गलनांक बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या सात, दो सौ तिहत्तर केल्विन पर बर्फ़ को ठंडा करने पर तथा जल को इसी तापमान पर ठंडा करने पर शीतलता का प्रभाव अधिक क्यों होता है? इसका रीज़न ये है कि जो बर्फ़ होता है ऑलरेडी वो ठंडा होता है, यानी वो ठोस होता है, पहले से वो ठोस है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे भी वो क्या रहेगा, ठोस ही रहेगा, तो उस पर उसमें टेम्परेचर पर उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं आने वाला है। लेकिन अगर वहीं बात करें द्रव जल की, वहीं बात करें जल की, तो जल जो होता है वो द्रव होता है, ठीक है, और उसको फिर चेंज होना होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे ठोस में, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अधिक ऊष्मा अवशोषित होता है, और जिस ऊष्मा को कहते हैं गुप्त ऊष्मा, ठीक है। तो द्रव से ठोस में चेंज होने के लिए जल को अधिक ऊष्मा चाहिए, जिसे कहते हैं गुप्त ऊष्मा, इसलिए इसकी शीतलता ज़्यादा हो जाती है जल की, क्योंकि उसने अधिक ऊष्मा अवशोषित किया है, इस वजह से, ठीक है। तो आंसर आप देख कर राइट कर लीजिएगा। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या आठ। प्रश्न संख्या आठ बिल्कुल प्रश्न संख्या सात की ही तरह है, थोड़ा सा इसमें चेंज है, तो चलिए प्रश्न देख लेते हैं क्या है। उबलते हुए जल अथवा भाप में से जलने की तीव्रता किसमें अधिक महसूस होता है, क्यों? तो ऑफकोर्स भाप में ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि जो भाप होता है ऑलरेडी गैस होता है, गैस होता है मतलब इसका टेम्परेचर जो है वो सौ से ज़्यादा है, सौ से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, एक सौ दस, एक सौ बीस, चाहे कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो सौ से ज़्यादा है क्योंकि ऑलरेडी उसने क्या गैस की अवस्था धारण कर ली। लेकिन जो उबलता हुआ जल है वो गैस उबलना कब स्टार्ट होता है, सौ डिग्री सेल्सियस पे, यानी इसका जो टेम्परेचर है वो सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास है, जबकि भाप का जो टेम्परेचर है वो सौ से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इस वजह से जो है भाप ज़्यादा गर्म होता है, ठीक है।
तो आप आंसर देखकर राइट कर लीजिएगा। इस तरह इस अभ्यास के सारे प्रश्नों का उत्तर आपको हमने बता दिया है। इसके आगे के अभ्यास का प्रश्न का उत्तर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और कुछ पूछना हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करिए। Thank you.